बढ़े जण जण का है आज गल एकी नारा कि डेंगु मुक्त हो शहर हमारा और शहर ही नहीं पूरा प्रदेश मुक्त हो इस डेंगु से डेंगु का बुखार आजकल इतना फैल रहा है ये इंफेक्शन लोह के बीच में इस तरीके से वाइरल हो रहा है कि लोग दिन पर दिन बढ़ते ही जा रहे हैं मरीद हमारे शहर में अस्पतालों में भीड बढ़ती ही जा रही है और इसकी शुरुआत होती है नॉर्मल बुखार से पहचान में भी नियाता है डेंगु है या नॉर्मल बुखार है इस बारे में जादा जानकारी कठा करने के लिए हमने आज अमंत्रित किया है इन्वाइट किया है अपने के जी अम्यू कूंज रेडियो स्टेशन में एक डॉक्टर एक्सपर्ट को उनसे मुखातिब करवाएंगे आपको पहले बता दें हमारे एप्लिकेशन को डाउनलोड करके आप अपने प्ले स्टोर से विश में कहीं पर भी हमें सुन सकते है सर आज हमारे साथ में जिनका दारूफ आपसे करवाएं इंट्रोडक्शन डॉक्टर संजीव कुमार वर्मा जी है और मैं बच्चों में आज वाइरल बुखार पे चर्चा गरूंगा अमूमन वाइरस जो होते हैं ये इनर्ट पार्टिकल होते हैं अगर वातावरा में पढ़े रहें तो ये कुछ भी नहीं कर सकते जब तक ये किसी के सरीर में प्रवेश नहों जाएं जैसे ही ये किसी के शरीर में प्रवेश होग करते हैं वैसे ही ये एक्टिव हो जाते हैं और विभिन तरीके की बिमारिया करते हैं ये उस तरीके का वाइरल नहीं है जो अमूमन हम सोशल मीडिया पर देखते हैं जी ये वाइरल हो गया वो वाइरल हो गया आजकल रियल्स जाधा वाइरल होती है मानोव में ये काफी समय से वाइरल डिजीजिस हमें मालूम है लेकिन पिछले कुछ दश्कों में जैसे हमें पता चला influenza different different तरीके के influenza आ गए कुछ समय पहले SARS virus आया था फिर Mars virus आ गया, फिर COVID virus आ गया फिर Swine flu virus आ गया तो इसी तरीके के में एक डेंगी वाइरस भी है और भी बहुत धेर सारे वाइरसे हैं जो अलग-अलग तरीके के वाइरस जनित रोक करते हैं डेंगू वाइरस एक तरीके का वेक्टर जनित रोक है वेक्टर हम उस चीज को बोलते हैं कि यह हमें किसी माध्यम से मिले और डेंगी फीवर में जो हमें माध्यम होता है वो मच्छर होता है तो यस बीमारी के बचाव में और इसको प्रिवेंट करने में मच्छरों पे बहुत ही फोकस रहता है तो यह वेक्टर जनित बीमारी है जिसमें एडीज एजिप्टाई नाम का मच्छर होता है जिससे हमें डिंगू बुखार होता है इस समय काफी देखा गया है कि हमें बहुत धेर सारवे वाइरल इंफेक्शन्स और वाइरल बुखार के मरीश मिल रहे हैं जिसमें से कभी कभी अचानक से पता चलता है जी इसको बहुत सारा सीवियर किशम का डिंगी था और उसके बाद उसकी हालत काफी खराब हो गई तो कई बार हमें डिफ्रेंशेट करना पड़ता है या अलग करना पड़ता है इनी वाइरल बुखार में से कौन सा वाइरल बुखार है या कौन सा डिंगी बुखार है अमूमन जो common viral infections होते हैं वो droplets के थूफ हैं आपके सास में जो small air droplets होते हैं उनके contact में आने से या physical contact से फैलते थे हैं जैसे पिछले कुछ सालों में COVID-19 खांसने से छीखने से छूने से लेकिन ये डिंगू जो बुखार है ये दूसरी तरीके का है जो मैंने पहले ही होता है ये वेक्टर जनित मच्छर से फैस्चने हैं इस समय दोनों तरीके के viral बुखार बहुत प्रिचलन में हैं और पिछले कुछ महिने से काफी ज्यादा viral मच्छर काटता है तो डर लगता है कहीं डेंगू तो नहीं हो गया जैसे कुछ वक्त पहले कोविड का टाइम था कोई पास में चीक देता तो लगता था हमको कोविड तो नहीं हो जाएगा तो आज कल मच्छरों से भी बहुत जादा खौफ इंजान हमेशा से इरिटेट हो चाहिं कहां कि भुखार को बड़े रूप हो रहें अलग-छ तरीके कोई चिकन मुनिया हो रहें कहीं बच्छों में लाल चकत्य पढ़ रहे हैं यहीं वारे ला तो नहीं बात करेंगे लेकिन इस मच्छर केबारे में पहले चान लिया जए ये तरीके से सही कह रहे हैं आप मच्छर अतंकवादी बन गया है और हमारे इस समय जो dysregulated urbanization है इसमें इसका बहुत योगदान है crowding है ये सारी वेक्टर जनित सारी वाइरल बिमारियों में इन सब का योगदान है तो पहले हम बात करेंगे मच्छर को क्या हम दूसरे मच्छरों के पहचान सकते हैं तो बहुत खास बात है कि ये जो डेंगू जिस मच्छर के काटने से होता है वो अक्सर हमें दिन में काटता है अगर हम मच्छर को देखें तो इसमें spotting होती है कुछ गहरे रंकी और हलके रंकी धारियां सी बड़ी होती है कई बार इसको हम मच्छरों का टाइगर भी बोलते हैं बड़ा होता है क्या अमूमन सामान जो साइज है वो तो बराबर का ही होता है साइज की बेसिस पर हमने डिफ्रेंशियेट कर सकते अलग नहीं पचा लेकिन कई बार इन पर स्ट्राइप्स होती है और दिन में काटने वाले मच्छर से हमेशा बच के रहे हैं और मैंने इसके अरन थोड़ा पढ़ा था तो पता चला था कि यह जादा उचाई तक उड़ो नहीं पाता है घुटने से उपर उड़ो नहीं पाता है इसलिए फुल स्लीप के कपड़े पहने आप यह भी एक चूंकि एक तरीके का आतंकवादी है इसलिए कैपसिटी भी इसकी काफी जादा है चार सो मीटर तक यह अपने उरिजिनेट जहां पे पैदा हुआ है वहां से लेके चार सो मतलब लगभग आधा किलोमेटर की रेडियस तक यह पाँपसार सकता है अर्बनाइजेशन में फरक नहीं पढ़ता यह कितने उपर जा रहा है छे फुट तक तो हमें काटी सकता है तो फरक नहीं पढ़ता कि यह कितना ऊचा उड़ सकता है नहीं उड़ सकता लेकिन अगर हम पूरी स्लीव के कपड़े पहने अपने हातों को पैरों को ढखके रखें मॉस्केटो रिपलेंट क्रीम लगाएं हलके रंग के कपड़े पहने और मच्छर पैदा होने वाली जगों को पैदा ही नहोने जाएं जैसे मैंने बताया यह डिस रिकलेटेड और अन अर् नाइजेशन में छोटे छोटे पॉर्ट जहां पर क्लियर वाटर जमा होता है साफ पानी में पैदा होने वाला मच्छर है तो साफ पानी जमा ना होने जैसे कूलर है जैसे छोटे मोटे वेस्ट हैं जिसमें पानी खटा हो सकता है टायर है यह अमोमन हमारे घर में के अंदर पड़े रहते हैं या आपके पड़ोसी के घर में पड़े होते हैं या छोटा मोटा अभी इस बार हमारी जो रेनी सीजन रहा वो भी काफी लंबे समय तक रहा और इस बार रावाण डूब के मरा तो इस वज़ा से भी और अचानक से टंपरेचर जो कम हुआ वह भी बिलकुल बढ़िया मच्छरों के प्रिजनन का टंपरेचर होता है उसमें अचानक से कमी गिरावट तरीच की गई जिसके वज़ा से मच्छरों की अचानक प्रत्थी हुई है और साथ में अपने पास पडोस की जहां साफ सफाई कर सकते हैं करें जहां साफ सफाई नहीं कर सकते जहां पे डेंगू का मच्छर प्रजनन कर सकता है तो कम से कम मिट्टी का तेल डाल दें या लार्विसीडल कोई ड्रग लेके वो डाल दें ताकि यह मच्छर ना बढ़ पाए अपना प बुखार और यह हर साल आ जाता है यह जून क्रॉस होता है जुलाई क्रॉस होता है सप्टमर अक्टूबर तक यह आई जाता है वायरल बुखार और यह देंगू भी मतलब जैसे हर साल थंडी का सीजन आता है गर्मी का सीजन आता है देंगू आता है तो यह वायरल बुखार क क्या है इसको कैसे आप मतलब én करें गई वाइरल बुखार को अलग जो एक नॉर्मल बुखार होता है उससे कैसे यह वाइर्स कम से कम काफी अलग अलग टाइप के वाइरे सोते हैं जो अमुमँ वाइरस वाइरल बुखार होते हैं mostly upper respiratory tract infections के बुखार होते हैं जिसमें कॉकसेकी है, एडिनो है और भी बहुत धेर सारे different type के respiratory viruses हैं जो अपने शरीर में गुशते हैं mostly air droplets के थुरू जो हमने COVID-19 में precautions लिये थे mask पहनें, बार बार हातों को धोएं, physical contact से बचें, ये सारे viral बुखार को भी prevent कर सकते हैं, ये अक्सर कुछ-कुछ महिनों पे आज आते हैं, काफी समय तक रहते हैं और इनका कारण यही है कि इस समय जिस हिसाब से हमारा urbanization हुआ है, और crowding होती है, तो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में, दूसरे व्यक्ति से तीसरे व्यक्ति में, और ये काफी बड़ा mass बन जाता है, जिसके वैसे हम अचानक से viral बुखार का जिकर करने लगते हैं वायरल बुखार, युद वैरल बुखार भर आ रहा है, उसको भी वायरल बुखार कह रहे हैं बात में पता चल राहिए कि अगर test वेस कर वा रहा है तो पता चल रहा है तो वह भी वायरल की category में ही आ रहा है, तो क्या ये सारे 10 घृम bran चकति-वाल भी आ रहा है उसके बारे में जाने, यह सब Viral बुखार का ही Part हैं? कहते हैं कि पेड की ещё अलग-अलग शाखा जैसे होती है उसी तरीके से हैं यह यह अलग-अलग बुखार हैं सब यह कह सकते हैं कि यह तरीके से अलग-अलग वाईरस ने अपना अलग-अलग श columne में प्रवेश करने का तरीका बना रखा है और यह वाइरल सारी डिजीजेस हैं तो जो वाइरस हैं रिस्परेटरी ट्रैक्ट के थूँ गुशते हैं और वहीं से से तीन दिन में कुछ सर्दी जुखाम के साथ धीरे धीरे इंप्रूम्मेंट शुडू हो जाता है और हमारी बदकिसमती सर यह कि यह जितने भी वाइरस हैं जैसे अलग अलग आपने बता हैं इनको एक जो उनके अनुकूल जो वाता वरण है इसी टाइम मिला हुआ यह एक साथ सारे अलग अलग बॉडी में गुश रहे हैं जहां उनको माहल मिल रहा है ना ज्यादा सजग रह का जो बुखार है यह काफी तीवर और काफी सीवियर फॉर्म का होता है इसमें ना केवल शरीर में दर्द तेज बुखार जाड़ा लग के बुखार आना कई बार आँकों के पीछे दर्द होना इसको हड़ी तोड़ बुखार भी कहते हैं कई बार के ना तेज दर्द होता है कि ऐसा लगता है कि हर्डियों में जान नहीं रह गई है तो ऐसे में आपको सचेत हो जाना चाहिए कि ये नॉमल बुखार से कहीं जादा तो नहीं है कहीं ये डेगंग तो नहीं हो सकता है इसके साथ में शरीर पे लाल लंके ना केवल चकत्ते आ जाना बलकि कई बार केवल फ्लेशिंग अमूमन जो हमारी तुचा का रंग था उससे ज्यादा लाल हो जाना ऐसा भी देखा गया है कई बार कहीं से खून आ जाना लैटिन में खून आ जाना या नाक से मू से या जिंजाइवा पे यहां पे खून आ जाना या छोटे स्मॉल पटे की जिसको बोलते हैं लालंके चकते छोटे से आ जाना वो सब एक तरीके से आपको इंडिकेट कर रहे हैं कि कहीं आप नामल अमूमन होने वाले वाइरल बुखार से जादा तो नहीं हैं कहीं हैं डेंगी का लिच्छन तो नहीं हैं इसके साथ मैं ये भी बता दूँ कि ये जो हमने अभी पीछे कुछ सिम्टम्स बता है जिसमें लालंके चकते रैश और ये सब होना ये केवल डेंगी के साथ नहीं है और भी धेर सारे कारण होते हैं जिनमें ये बीमारियां जिनमें ये लच्छन हो सकते हैं लेकिन डेंगू इनमें से एक है और इस समय के मौसम में जब मच्छा जनित लोग काफी ज़्यादा प्रभावकारी है और काफी प्रकूप में हैं तो डेफिनिकली हमको डेंगू बिल्कुल सोचना पड़ेगा लाल चकते वाली बात आपने कही और वो हमारे दिमाग में भी है और हम देख भी रहें कि छोटे बच्चों में खासकर कई सारे केसे से सा लाल चकते वाले बुखार पिछले अभी कुछ समय पहले हैंड फुट माउट डिजीज चल लही थी जिसमें बहुत धेर सारे अलसर्स और लाल लंग के चकते हाथों पर हो रहे थे मूँ पर हो रहे थे औरल कैविटी में हो रहे थे वह भी एक तरीके की वाइरल डिजीज तो उसको बोलते थे हैंड फुट माउट डिजीज इस समय डिंगी चल ला है साथ में चिकन गुनिया भी चल ला है जिसमें छोटे छोटे रैश छोटे लाल लंग के चकते इसके साथ ही कुछ स्क्रब टाइफस एक तरीके की बीमारी होती है वो भी चल रही है वो भी एक त चीज को पकड़ के उसको लेविल कर देना यह शायर डिंगी है या कुछ और भी हो सकता है बट डेफिनिटली अगर यह सब चीजे हो रही है तो आपको डॉक्टर से संपर्क करना है अपने दिमाग में घंटी पजा लेनी है कि अब हम और घर पे बैटके किवल इसको नॉर और मली सर यह बुखार कितने दिनों तक के लिए रहता है और जो डेंगू बुखार के हम लोग बात कर रहे हैं इसके बात करें तो यह कितने दिनों तक रहता है और इसके और इसकी सावधानी इसके बारे में क्या हम ले सकते हैं इससे जुड़ी डॉक्टर के पास में शरीर में डेंगू का वाइरस घुसा और वो परिजले च्छित हुआ उसके सिम्टमस आए उसका अमूमन पीरियड होता है पांस से छे दिन लेकिन जो शरीर में वाइरस डिटेक्शन का टाइम होता है बुखार आने से एक दो दिन पहले से वाइरीमिया शुरू हो जाता है ज we Diane Ox ifena चैँचा सामाल बाल्सा या टैजश वाइरस या अत्यद्धिक मात्रा में वाइरस उसके साथ सिम्टमस तीवर सिम्टमस आने शुरू हो जाते है surgeons जाफ में बहुत ज्यादा मसल्स में पेन काई बार शेरीर में मूझत श्रूं ला बार ना से बार पिट में भी पानी आ जाता है छाती में भी पानी आ जाता है दिल के जिली के तरफ भी पानी आ जाता है ब्लड प्रिशर कम हो जाता है, आखों के पीछे पेन हो जाता है, साथ में उल्टी, पेट में दर्द, और भी तरीके के सास की लेने में भी दिक्कत आ जाती है, तो ये सब तो डिंगू बुखार के तीवर डिंगू के लच्छड है, इसके अलावा मैं कहना चाहूंगा कि जो हम चीजें कर रहे हैं और देख रहे हैं, इसमें मोस्टली लोग सेल्फ मेडिकेशन करते हैं, या ओवर दे काउंटर, किसी भी केमिस्ट के पास गए और कुछ दवा ले ली, जिससे उसको आराम मिल जाए, चुकि मरीज इतना परिशान होता है, किसी भी दवा से कई बार वो इस हालत में भी नहीं होता कि डॉक्टर के पास जा पाए, तो छोटी मोटी दुकान से वो ले के कुछ दवा खा लेता है, तो मैं बिल्कुल वर्ण करना चाहूंगा सभी को, कि ऐसा ओवर दे काउंटर सेल्फ मेडिकेशन अपने आप से दवाओं का सेवन ना करें, डिंगू में बहुत खासियत है कि ये दवाओं अपने आप से लेने से मर्ज बिगाड़ जाता है, पैरसिटामॉल खाते हैं लोग बुखार आता है, नर्मली बुखार आता है, तो पैरसिटामॉल बहुत प्रचलित है, खा लेते हैं लोग, तो क्या अगर अभी थंडी लगकर या हाथ पैर में दर्द होकर के बुखार आ रहा है, तो पैरसिटामॉल उसके लिए ली जा सकती है? जी हाँ पैरसिटमॉल आराम से ली जा सकती है और हम सावध़ानी बरतते हैं कि हम पैरसिटमॉल ही दें और चीज़ें ना दें अकसर देखा जाता है कि पैरसितमॉल कुछ न कुछ चीज़ों के ड्रक्स के कमब parsley चीज़ों के ड्रक्स के डेंगी बिखार में जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम दिखाई देती है अचानक से बहुत तेजी से प्लेटलेट कम हो जाने की समस्य आती है और ये प्लेटलेट केवल कम होते हैं कई बार साथ में ब्लीडिंग के साथ भी आने लगते हैं तो हम जहां प्लेटलेट कम हो रह रहे हैं इन दवाओं के माद्धे हम से तो इसलिए बहुत ही कई बार बोला जाता है और बार बार बोला जाता है कि वर्ध क्याटर मेडिकेशन्स ना ले जो इन प्लेटट की बच्छी होई प्लेट इस 20-30-40 अरहे जिनसे नॉर्मल काम चल सकता था लेकिन अपने उन ड्रक्श को दे के उन ओवर दा काउंटर दवाओं को सेवन करके उन प्लेटलेट की अपयोगी ताक कम कर दी जिसकी वैसे ब्लीडिंग टिंडेंसी बढ़ गई सर यह बुखार आ रहा है लोगों को तो शरीर को तो एकदम तोड़ के रखी दे रहा है लोगों की खाने पीने की इक्षा को भी मार दे रहा है तो ऐसे में क्या चीजें हैं जो लोग खा पी सकते हैं और मन भी नहीं करता है कुछ खाने का तो बड़ा ही परिशानी वाला समय ह होता है इन फैक्ट हर दूसरे तीसरे इंसान को यह बुखार ही रहा है हम भी जेल चुके हैं हमारे वाई साहब जो वीडियो कर रहे हैं रिकार वह भी जेल चुके हैं और कई सारे तो हमने देखा डॉक्टर भी इसके शिकार हो गए तो बताएं सर प्लीज कि इस पीरियड में क्या खा सकते हैं लोग खिचडी खा करके ही रह रहे हैं क्योंकि कई लोगों को सर अलसर हो जा रहा है मुझे खुद को अलसर हो गया था मेरे जुबान में चोटे चोटे चाले टाइप से पड़ गया थे तो खाने में भी दिक्कत हो रहे थी तो ऐसा अगर होता है तो क्या सिदे सही रहेंगे जी आपने बहुत उपयोगी क्वेश्चन पूछा क्योंकि जैसे ये बुखार शुरू होता हमें नहीं पता होता कि ये वाइरल बुखार किस टाइप का बुखार है डिंगू तो नहीं है क्या लें क्या ना लें अमूमन कुछ खाने की इच्छा तो होती ह नहीं है लेकिन मैं बिल्कुल कहना चाहूंगा तरल पदार्थ जितनी मात्रा में आप ले सकते हैं इच्छा नहीं भी होगी कई बार उल्टी भी हो जाती है कई बार पेट में जलन भी होती है लेकिन आप अन्य मेडिकेशन के साथ जो भी डॉक्टर ने बताई हैं कुछ-क तरल पदार्थ जरूर लेते रहें और अगर डेंगी का शक भी लग रहा है और शरीर में कहीं पे स्वैलिंग आ रही है तो आप तरल पदार्थों को बढ़ा दें साथ में ओर इसका सेवन शुरू कर दें चुपकि खाना कम हो जाता है शरीर में इनरजी कम लगती है तो ऐस तरल पदार्थ लें जैसे पतली दलिया है चाच है नारियल पानी है शिकंजी है जिन से या विभिन प्रकार के सूप है चावल का पानी है चावल का माड है जिससे आपको ना किवल शरीर में लिक्विड जाए तरल पदार्थ जाए बलकि आपके शरीर में थोड़ी बहुत energy जितनी भी आप उस हिसाब से ले रहे हैं कम से कम पहुंचती रहे ताकि आप इस बुखार का मजबूती से मुकाबला कर सकें चुकि आपने बताया कि मुँ में चाले भी पड़ जाते हैं तो बहुत सारी बीमारियां जैसे अभी मैंने पिशे जिक्र किया था हैंट फुट माउद िवीस थी जिसमें काफी समय तक चाले रहते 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 कई बार यह चाले उस बीमारी का दियो तक होते हैं कई बार यह चाले उस बीमारी को कॉम्प्लकेशन होते हैं जैसे डिंग Dieu बुखार में लाल लंके चकत्य पड़ जाते हैं कई बार ये उस दवा से जो हमने oral medication ली है परसेटमॉल लिया है या परसेटमॉल के साथ अन्य तीव्द दवाय ली हैं कई बार drug associated होते हैं antibiotic associated होते हैं और कई बार आपकी पुरानी जो micronutrient deficiency और multi vitamin deficiencies आपके शरीर में पहले से थी और उसको इस तेज बुखार ने और उभार के रख दिया तो उनकी वैसे होता है तो ऐसे में जैसे जो जो चीजें पता चलती हैं उस हिसाब से इलाज किया जाता है अमूमन हमारा जो यह होता है कि कम से कम चालों को इतना आराम दिया जाए ताकि बच्चा या मरीज या बड़ा कुछ खा सके तो हम anesthetic gel होते हैं और कुछ topical antiseptic gel होते हैं वो लगाने के लिए देते हैं ताकि oral जो भी इच्छा है वो आराम से ले सके सर यह बुखार आता है डेंगू का बुखार आता है तो शरीर में खोन की भी कमी हो जाती है इसको कैसे खान पीने से maintain किया जा सकता है जी हाँ, अक्सर हमको बोला जाता है कि शरीर में खून की भी कमी हो गई, डिंगू के साथ और पानी की भी कमी हो गई, लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा, कि शुरू में जैसे मैंने अभी बताया था, तेज बुखार के साथ शरीर लाल दिखने लगता है, या तो ऐसे में कई बार चुकि शरीर से फ्लूइट का सीपेज हो रहा होता है, शरीर के अंदर ही ब्लड वेसल से निकल के पेट में, फिफडो में और वेसल के बाहर जाने लगता है, तो पहले तो हमें दिखता है कि मरीज लाल हो रहा है और हिमो कंसेंट्रेशन होने लगा है, पहले उसका दस था लेकिन अभी बारा आया, लेकिन जैसे ही उसने फ्लूइट लेना शुरू किया, चाहें वो तरल पदार थी हो, तो वो हमोकलूबिन कम होने लगता है, और अक्सर पाया गया है कि वो अगर आईवी फ्लूइट पे था, फ्लूइट उसको दिया जा रहा था, ग्लूक खाने के लिए आपके उपयोगी चीजें हैं, जिनमें आयरन कंटेंट जादा होता है, हरे पत्ते वाली सबजियां है, गाजा चुकुंदर है, ये सबका सेवन, आप उसके साथ इनका जूस बना के कर सकते हैं, इनका सूप बना के कर सकते हैं, इसको लेते रहें साथ में, व वेजिटेबल और फूड ज़रूर रखें, ताकि केवल एक जो टाइप का फूड खाती रहने से अलग अन्य विटामिन्स की कुछ कमी हो जाती है, सब चीजों में सारे विटामिन्स हों, जरूरी नहीं है, सब चीज में आयरन हों, जरूरी नहीं है, तो वराइटी ऑफ ही नहीं पा रहे थे, तो तला भुना तो बिलकुल आप नहीं खा पाएंगे, और आपकी इच्छा भी नहीं करेगी, वैसे भी इस समय जो हमारे तले भुने खाने का प्रचलन इतना बढ़ गया है, कि फैटी लिवर डिजीज और ये सब चीजें बीमारी आने लगी है, तो जंदल जो लाइफ स्टाइल के चेंजेस हैं, उसमें तलाब होना, हम ऐसे डॉक्टर कम करने के लिए कहते हैं, बहुत दिनों तक चक्कर आता रहता है, कमजूरी लगती रहती है, ऐसे लगता है, शरीर के सारी ताकत चलेगी, कुछ करने की हिम्मत नहीं रहती है, तो ऐसे म क्युक्त, यूदे का बहुत जरूरी इंफरमेशन सर दे रहे हैं, कि इतने लिक्विड चीजा यह फ्लूट वाली चीजें हैं, शर ने बताई है, इसमें फ्रूट्स भी हो सकते हैं, उनका सेवन करें, और जो चीज़े खा सकते हैं, तलाब होना छोड़ कर के, सर काफी सार information हमने जान ली है I hope हमारे जो viewers और listeners हैं उनको useful information मिली होगी फिर भी अगर उनके सवाल रहते हैं तो हम उनसे request करेंगी कि 8887019138 पर लिख करके अपना सवाल भेज़े हैं हमारा WhatsApp नमबर है 888701998 जाते जाते सर इसके जो उपचार हैं इनको एक बार लोगों तक बताते हैं कुछ लोग इस पीरियेट को जो 5-6 दिन का बुखार अभी में आ रहा है इसको सोचते हैं कि अगर पैरा से टॉमाल खाते हैं तो बुखार उतरता तो है लेकिन फिर वो दूसरे टाइम में फिर पकड़ लेता है फिर खाना पड़ता है फिर पकड़ लेता है तो डॉक्टर के पास में इसका इलाज किती जल्दी हो जा रहा है यह दॉक्टर के पास जाना और वहां पर अगर डॉक्टर क्या प्रिस्काइब करते हैं वह ट्रीट्मेंट कितना सही रहता है या फिर खुद से जो लोग सीज़े करते हैं इलाज के बारे मैं थोड़ा बता है चुकि यह वाइरल बुखार है कई बार अपने आप से ठीक भी हो जाता है और किवल पैरसेटमॉल ही काफी होता है और रेस्ट और तरल पदार्थ जिसमें ओरेस लिक्विट्स हैं जब तक बुखार चलना है अ बड़े को प्रिश्राइज ना करें कि यह इतना खाना खाई ले अंदर से इच्छा नहीं है जी आई सिस्टम भी थोड़ा सा डीला हो गया है तो वो खानी पाएगा जैसे ही बीमारी से उबरेगा यह अपने आप से खाना शुरू कर देगा और जितना खाता था उससे और थोड़ा सा जो चक्मा देने का तरीका है कि शुरू के तीन-चार दिन तो तेज बुखार आया शरीर में चकते वकते पड़े फिर हो सकता है ऐसा भी हो कि अगले दो-तीन दिन बुखार ना आए या पहले बुखार कंट्रोल से कंट्रोल हो गया था और बीच में बुख बच्चा सोचने लगता है या पैरेंट सोचने लगते हैं कि शायद हम ठीक हो गया है लेकिन इसका स्केंड फेज भी आता ए जो अमूमान 6-10 दिन का होता है कई बार पहले फेज और मिडल वाले फेज से बचके तीसरे फेज तो अगर अगर मरीज पहले 10 दिन में ठीक रहा है तो लाव होने के चांसे बहुत अच्छे हैं अगर डिंगू डाइग्नोस हुआ है तो इतने समय तक सहीं बढ़ते हैं डॉक्टों की निगरानी में रहें काणेक्ट में रहें और जो जैसे जैसे बतायजाएं वैसे वैसे करें परसितम मॉल जी अपसेट गस्टैटिस के लिए जो डॉक्टर दवा लेखते एं उसका सेवन करें प्लेंटि Asian लिक्विड जेतना डॉक्टर बताता है उसका दॉक्षै зависiblically हैं तो हमूमन् हर चार मरीज ठीक हो जाते हैं केवल इसके वज़ाे सार्ट कि टेस्ट की इंपर्टिंस चूट रही थी तेस्ट की किए क्या इंपर्टिंस है पता कैसे चले वह खार आ रहा है तो फिर आज के डेट में हर डॉक्टर कहता है सबसे पहले जांच करवा भई अपना देखो जाकर के तुम्हारा प्लेटलेट और डेंगू यह सारी चीज़े कुछ कॉमन जांच अभी लिखी जा रही है इनकी क्या इंपोर्टेंस है जी है तो अक्सर हम क्या करते हैं कि कुछ भी आया बुखार आया और हम पहुँचके आजकल तो डॉक्टर से पर्मिशन या कंसल्टेशन भी नहीं लेते और जाए गए और अपना खुन का जांच एक बेसिक खुन का जांच करा लिया जिसमें प्लेटलेट काउंट एक लाग आ गया उस पे बहुत ही हाइलाइटेट करके आता है कि एक लाग प्लेटलेट काउंट है और अननेससरी का पैनिक हो गया जिसकी वे अरे प्लेटलेट गर रहे हैं जितना दिमाग में नहीं चला था उस बुखार कम हो चुका था और सारी चीजें कंट्रॉल में थी लेकिन एक लाग के प्लेटलेट या नब्बे पैड़ा करने की जुरूद नहीं है केवल पेट शान्त रखने की दवा पारसिटमोल से काम चलाया जा सकता है लेकिन डिफिनिटली अगर शरीद पे लाल रंग के चकत्त्त्ते आ रहे हैं सूजन आ रहा है पेट में पानी आ रहा है या पेट में सूजन आ रही है कहीं से भी आया है चाहे वो लैटिन के रास्ते हो चाहे मूँ के रास्ते हो चाहे नाक के रास्ते हो चाहे वहाँ पे लाल रंग के चकते पड़े हो शरीर में फलशिंग हो रही हो खुचली हो रही हो तेज पेट में दर्द हो रहा हो अंकॉंशियस हो गया हो बेहोश हो गया हो या फिर सांस लेने में तकलीफ हो रही हो या सांस तेज चल रही है तो आपको डेफिनिटली डॉक्टर के पास जाना चाहिए मिलना चाहिए और वो देखके डिसाइड करेगा कौन सी जाच करानी है चुशंकि ये केवल डिंगू में ही ऐसा हो जरूरी नहीं है वो अपने हसाब से देखके जो उनको साइन सिम्टम्स लगेंगे उसके हसाब से अन्य डिजीज के लिए भी जाच कराएगा उसमें आपको निकल के आएगा कि ये क्या बुखार है हो सकता है डिंगू ना हो स्क्रब हो या कोई और तरीके का बुखार हो जिसके लिए आपको हो सकता है केवल ओरल मेडिकेशन से काम चल जाए सर बस ज्यादा वक्त ना लेते हुए आपका एक और छोटी से जानकारी कि अगर मेडिकल कॉलेज के आज पास किंग जॉर्ज मेडिकल उनिवस्टी में डेली वाहरोगी विभाग है जहां पर फीवर क्लिनिक और नॉर्मल क्लिनिक में मरीजों को देखा जा रहा है यहां पर डिंगू से बच्चाव के तरीके बताए भी जाते हैं डिंगू की सारी जाचें अविलेबल है और ना केवल डिंगू और इनको इससे अन्य वाइरल इल्निस से जो डिफ्रेंशियेशन के लिए जो टेस्ट होते हैं वो भी अविलेबल है तो अगर कुसी मरीज को किसी आत्मी को ऐसे लच्छण आ रहे हैं तो केजीमसी की ओपीडी में आके परामर्श ले सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद सर आपको अगर एसे लक्षण होते हैं और कंटीनिव रहते हैं जैसे आप डॉक्टर साब ने बताया कि अगर बुखार आया तो आपने पहरे से टॉमॉल ले ली आपको आराम मिल गया आपने तरल प्रदार्थ लिए लिक्विड वाली चीजे लिए खाने पीने का ध्यान रखा और रेस्ट लिया प्रॉपर उस दौरान काम काज थोड़े दिन के लिए स्टॉप करके आराम मिल जाता है तो ठीक है नहीं मिलता है एलक्षण बढ़ते जाते हैं तो तुरन डॉ बहुत बहुत थेंक्यू सर हमारे साथ में जोड़ने के लिए और एक बर फिर से आप से कहेंगे जितने भी विवर्स और लिस्नर्स हमारे साथ में जोड़े हैं अगर आपके कुछ सवाल है इस विमारी से संबंदे तो जरूर हम तक पहुंचा आईए वाट्सेप नमबर हम झाल है